वाव, यह मेरा नया घर है। मुझे पता करना चाहिए कि मेरे पडूस में कौन रहता है। बेटल जूस। बेटल जूस। बेटल जूस। यह कौन है। ओ, ममी, क्या हो रहा है। मुझे डग लग रहा है। मुझे लगता है कि वो जल्दी यहां आ जाएगा पॉरा है क्या मेरा सेरबी भी सही जगह पर है मैं यहां हूँ हेलो बार्बी जॉम्बी चलब पड़ोसी बन जाते है पेंटिंग मेरे लिए नहीं है इस फेंटिंग में कुछ ग्रीन रंग होना चाहिए वह मेरे ड़कार की पूरी ताकत से हो जाएगा यह हुई न बात ओप, क्या लेडी अभी भी यहां है कितना सब यह है यह वह पड़ोसी नहीं है जिसका मैंने सपना देखा था ठीक है अब कुछ मौद मस्ती करने और अपने नए घर को सजाने का समय है फिर मैं निश्चितरूप से अच्छे मोड में रहूँगी मेरा पैलेट यहां है और आपको चमकीला बनाने का समय है मैं गुलाबी से शुरू करूँगी फिर थोड़ा पीला और नीला रंग डालूँगी कितना सुन्धर है वाव मैं तो बहुत खुश हूँ मेरा पड़ोसी क्या कर रहा है और वाद छट पर क्यों है चेंता मत करो सुन्धरी मैं गिरूँगा नहीं मैं बस इस छट को एक रहस में ही बना दूँगा वाव बढ़िया हम अपने पड़ोसीों को तो नहीं चुन सकते खेर मुझे पिक छट को अपकुछ डिजाइन बनाना है और मेरी कावबॉय रसी इसमें मेरी मदद करेगी है या बस मुझे लगता है कि अब बादल मेरे चट पर बहुत सुन्दर लगेंगे अहा उसने ऐसा कैसे किया मुझे लगता है मैंने अपने बाल नोच लिए और यह एक आइडिया है अब मेरा घर और भी भयावब लग रहा है देखो इतने काम करने के बाद मुझे भूख लग गई है मेरा लंच कहा है मुझे कौकरोच बहुत पसंद है रुको, कौकरोच मत खाओ चिंता मत करो, मैं किसी को तुम्हें नुकसान नहीं पहुचाने दूँगी ये लो, इसे खाओ या क्या है ओ, कितना गिनोना मुझे मीठा बिलकुल पसंद नहीं है तुम ठीक तो हो न? जाओ भागो, जल्दी चले जाओ, तुम आज आदो वाओ, मेरे घर में पंक और एक बड़ा सा दिल के आकार का लॉलिपॉप नहीं है बहुत बुरा है कि बीटल जूस को वे पसंद नहीं है लेकिन ये बहुत प्यारे होते है ओ, कितना भयानक पडोसी है क्या पड़ी के पंकों से घर को सजाना संबब है? सबसे अच्छी सजावट बड़े से सिंग से होगी मैं समझ रहा हूँ ये देखो, ये अच्छा है इन खिड़कियों में कुछ गरबर है अब ये अच्छा है मैं तुम्हें अपने खूबसूरत घर से मिलवाता हूँ अगर हिम्मत है, तो आओ सच में घर? ओ, तुम जानते हो कि मेरा क्या मतलब है चोकि तुम्हारी खिड़कियां मेरी आखे है इसलिए मेरे जबड़े के आकार का एक दुष्ट दर्वाजा बनाने का समय आ गया है यह बहुत बढ़ियां होगा मैं अपने दाद भी नहीं साफ करूँगा ये ये से यहां लगा देता हूँ और ये इधर और मुझे पालतु जानवर भी मिल जाएंगे बस इसे अपना ही घर समझो दोस्ट एक बड़ा ओक्टूपस है तो वो मुझे खा जाएगा बिटल जूस बिटल जूस बिटल जूस हाई पड़ोसी मेरे दोस से मिलो ये मिलो हलो बिटल जूस तुमने मुझे डरा दिया इतना दर्द क्यों हो रहा है ओ लॉन को सजाने और एक खोबसुरत रास्ता बनाने का समय आ गया है ये अच्छा दिख रहा है और बस इतना ही नहीं है इसके बाद मैं कुछ स्पेशल करने वाला हूँ बस ये देखो है ना अच्छा अंदर आओ प्यारे गेस्ट और ये बार्वी क्या कर रही है मेरा लॉन सबसे खुबसुरत गुलावी प्लांट से भर जाएगा वे मुझे और मेरे मेहमानों को हर दिन खुश रखेगा वाओ कितना सुन्दर दिख रहा है मैं लगबग रास्ते के बारे में भूली गई थी मैं इसे नारा और मुलायम बना दूँगी ताकि तुम इस पर नंगे पैट दोड़ सको बिकार हाँ हाँ अब मेरे घर के अंदर को सजाने का समय आ गया है ओ यह बहुत ही बड़ा काम है मैं इस कोने में एक टेबल रखूँगा और दूसरे कोने में मेरी फेबरेट स्कल के साथ एक ताबूत के आकार का सेल्फ होगा ओ ये यहाँ यहाँ तुम हो क्या तुम्हें लगता कि मैं तुम्हारे बारे में भूल सकता हूँ हाँ बिटल जूस और ये भी इधर रखा जाएगा अब सब कुछ सही लग रहा है बिटल जूस बिटल जूस बिटल जूस हाँ अब सब ठीक लग रहा है ओ नहीं ऐसा नहीं क्या नरम और गुलायम कार्पिट है इस पर पैटना बहुत आराम दायक है और दिवारों को गुलाबी कॉटन केंडी बादलों से सजाय जा सकता है बस फूलों के फूलदान के लिए एक प्यारी गुलाबी में इसकी कमी है हैलो ओ बेटल जोस तुमने क्या किया ओ तुम सारे फूल मुझ जा गए है फिर मैं एक गुलाबी टेड़ी बियर रखूंगी सबी को हैलो क्या बढ़िया आइडिया है और अगर मुझे भूग लगी तो मैं मशीन से गम खाऊंगी ओ नहीं वो फिर से परिशान करने वाला पडोसी बिना इंविटेशन के आना ठीक नहीं है ये लो तुम ये देखो और ये क्या ये ये अच्छी बात नहीं है बार्वी अब मैं तुम्हें दिखाऊंगा सबको पता चलना चाहिए कि बार्वी यहां राती है और यहां प्यार का राज है और बस ये तयार है हाँ कितना पुरा पडोसी है तुम भी बहुत बुरे हो ठीक है चलो दोस्ती करते हैं आखिरकार हम पडोसी है हाँ चलो मैं तुम्हें रात के खाने पर इंवाइट कर रही हो ठीक है, दोस्ती कर लेते हैं, यह अच्छा रहेगा आहाँ आ तुम्हें जेली बिंस चाहिए आ तुम्हें सड़ा हुआ सेप चाहिए धन्यवाद तुम्हें यह पसंद आएगा लेकिन मैं अपने लिए नहीं बोल सकता यह जेली बिंस इतनी मीठी है लेकिन बहुत गंदा है क्या दीन है यह अच्छा है कि मैं कुछ चाय पी सकती हूँ हाँ, वो तो है हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने वाले सभी लोगों का धन्यवाद जल्दी फिर मिलेंगे दोस्तो